नमस्कार मित्रो प्रूशी चिंतने चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है आज का चेप्टर है संसार और शप्ना एक किसान था उसके एक लड़का था और कोई संतान नौ थी वह लड़के को बड़ा प्यार करता था और खुब लाड से पालन पोशोन करता एक दिन यह खेत पर काम कर रहा था तो उसे लोगों ने खबर दी कि तुमारा लड़का बड़ा बीमार है उनकी आलत बहुँ खड़ा है किशान घर पर पहुँचा तो देखा लड़का मर चुका है घर में स्त्रीयोवा रोने लगी पडोशिय ने भी उस उन हार लड़के के लिए रोती हुई आई किन्तु किशान न रोया न दुखी हुआ वह शान्त चित से उसके अंतिम संस्कार की वेवस्ता करने लगा श्त्री कहने लगी किशा पत्थर का कलेजा है आपका एक मत्रब बचा था वह मर जाने से भी आपका दिल नहीं दुखा थोड़ी देर बात मैं किशान ने स्त्री को बुला कर कहा देखो रात को मैंने एक सपना देखा था उसमें मैं राजा बन गया मेरे साथ राजकुमार थे जो बड़े ही सुन्दर और वीर थे प्रच्युड दंड संपति थी सुबह आग खुलते ही देखा तो सब नश्ट अब तुम ही बताओ कि उन साथ पूत्र के लिए रोव या उसके लिए यह कहते हुए अपनी स्त्री को भी समझाया ग्नानियों के लिए ऐसा सपना है वैसा ही यह रश्य जगत यह भी सपनवत है यह जानकर ग्नानी लोग उसके हानी लाप से प्रभावित नहीं होते और अपनी सदा एक राश सत्य नित्य रहने वाली आत्म स्तिर में स्तिर रहते है आख खंड जियोती एप्रिल और निशने बास आट जाई गुर्देव जाई गुर्देव जाई गुर्देव जाई गुर्देव है